एक गाउ में सीता कहकर एक गरीब औरत रहती थी, वो एक अनाद आश्रम में बड़ी थी उसको कुछ दिन के बाद एक गरीब किसान के साथ शादी हुआ एक अनाद को शादी किया है कहकर उस किसान का माँ पिता को ये बात बिलकुल पसन नहीं था इसलिए सीता के पती नहीं रहने समय पर सीता को वे लोग बहुत सता देते कुछ दिनों के बाद सीता गर्बवती बन गई एक दिन सीता का पती खेत में काम कर रहा था तो एक साम उसे काट कर बेचारा वो उदर ही मर गया था उससे पती का फोटो देखते हुए सीता बहुत दुकी हो रही थी सीता का सास और ससुर उसे घर से निकालने के लिए तयार हो गए थे तब सीता ये क्या है सासुमा ससुर जी मुझे घर से जाने के लिए कह रहे है लेकिन मुझे कहां जाना है मैं एक अनाद हूँ मुझे आपके अलावा और कोई नहीं है और मैं पेट से हूँ कहां जाओ और कहां जी हूँ कहकर हाथ जोडने से भी उनका मन नहीं पिगला तब सास हमारा बेटा ही मर गया है तो तुम से हमारा कोई मतलब नहीं है तुम और तुमारे होने वाले बच्चे उस बारिश में भीगते हुए गाओं चोड़ कर चली गई एक गाओं में एक पुराना खराब हुआ रेलवे बोगी था सीता उदर जाकर उसके अंदर गई तब ही उसका पेट में दर्द शुरू हुआ सीता उदर ही एक बर्त पर सोजाकर एक लड़गी को जनम दिया ऐसे जिन्दगी गुजारने के लिए सीता उस रेलवे बोगी के आगे एक चोटा सा थेला लगा कर इडली दोसा तयार करके बेचना शुरू किया बगल में एक पेड़ पर जूला लगा कर उसमें बच्ची को सुला कर काम करने लगी कुछ दिनों के बाद वो बच्ची बड़ी हुई स्कूल जाकर पढ़ाई करना शुरू किया खाली समय पर वो बच्ची तेले के पास मा को काम में मदद करने लगी हर रोज उस भोगी के सामने ही वे खाना पका कर खा कर अंदर जाकर सो जाते थे एक दिन बच्ची भोगी के पास आ रही थी तब सीता के सास और ससुर को एक लौरी ने ठकरा कर चला गया तब वो बच्ची भागते हुए आकर सीता से ये बात बोली तब सीता भागते हुए जाकर देखी तो उनको पहचान कर तुरंट एक आटो को बुला कर उदर रहने वाले के मदद से उनको आटो में छड़ा कर अस्पताल लेकर गई उदर डॉक्टर उन दोनों को इलाज किया दॉक्टर देखिए इन दोनों को होश आने में और चार दिन लग सकता है पैरों को और सुर को बहुत चोड लगे है वे कम होने तक इनको बिस्तर से नीचे नहीं उतरना चाहिए कहा ऐसे सीता उनको उस रेलवे भोगी में ले जाकर उदर सुला कर उनका सेवा करने लगी हर रोज उनको सीता और बेटी मिलकर जूस पिलाकर दवाई देकर अच्चे से देखबाल करने लगे दो दिन के बाद उन दोनों को होश आया वे दोनों सीता को पहचाने तब सास बेटी तुम सीता हो ये तुमारी बच्ची है क्या पूची तब सीता हाँ सासुमा ये मेरी बेटी है ये आपकी ही पोती है बेटी ये तुमारी दादी मा है और ये दादाजी है बोली तब बच्ची हेलो दादाजी, हेलो दादी बोली, तब वे दोनों बहुत खुश होकर बच्ची को पकड़ कर चुम्मा दिये तब सास बेती सीता, हमें माफ करो तुम गर्ववत्ती हो कहकर सोचे बिना हमने तुमको घर से निकाल दिये थे फिर भी वो सब तुम मन में रखे बिना हमारे इतना खयाल रखी हो तुम्हारा ये एहसान इस जनम में नहीं भूल सकेंगे बोली, तब ससुर जी बेती सीता, हमने जो गलती किया उसके लिए हमें माफ करके हमारे साथ आजाओ, कहा तब सीता कहकर प्रणाम किया